नमस्कार, आप देख रहे हैं The Wire Bulletin. मैं हूं ऋतु तोमर और आइए सबसे पहले नजर डाल लेते हैं आज की सुर्खियों पर। मध्य प्रदेश पुलिस ने वकील से मारपीट के बाद माफी मांगी, कहा मुस्लिम समझकर पीट दिया था। बीते 24 घंटों में कोरोना वायरस के रिकॉर्ड 5,611 मामले दर्ज। उत्तर प्रदेश में पुलिस के कथित डर से दो मजदूर नदी में कूदे, एक की मौत। और दिल्ली में कोरोना वायरस से मौतों और अंतिम संस्कार के आंकड़ों में अंतर, स्वास्थ्य विभाग ने रिपोर्ट मांगी। और अब खबरें विस्तार से। मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से एक बेहद चिंताजनक मामला सामने आया है, जिसने समाज में मुस्लिमों के प्रति नफरत और दुर्व्यवहार की पोल एक बार फिर खोल दी है। आरोप है कि 23 मार्च को मध्य प्रदेश पुलिस ने दीपक बुंदेले नाम के एक वकील की बेरहमी से पिटाई कर दी, लेकिन हैरानी की बात यह है कि बाद में मामले के तूल पकड़ने पर पुलिस ने बुंदेले से माफी मांगते हुए कहा कि दरअसल गलती से उनकी पिटाई की गई, क्योंकि उन्हें लगा कि बुंदेले जो हैं वो मुस्लिम हैं। आपको बता दें कि The Wire के साथ बातचीत में दीपक बुंदेले ने बताया कि दरअसल ये पूरी घटना 23 मार्च की है। 23 मार्च की शाम साढ़े पाँच से छः बजे के बीच वो दवाइयाँ लेने अस्पताल गए थे। इस बीच कुछ पुलिसकर्मियों ने उन्हें रोक लिया और वापस जाने को कहा, लेकिन बुंदेले ने उन्हें बताया कि वो ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़ के पीड़ित हैं और दवाइयाँ लेने के लिए अस्पताल जा रहे हैं। इस बीच एक पुलिसकर्मी ने उन्हें थप्पड़ जड़ दिया। जैसे ही मामले ने तूल पकड़ा, कुछ और पुलिसकर्मी मौके पर जुटे और उन्होंने बुंदेले की लाठियों से पिटाई करनी शुरू कर दी। इस बीच बुंदेले ने पुलिसकर्मियों को बताया कि वो वकील हैं। उसके बाद उनकी पिटाई होनी बंद हुई। आपको बता दें कि 24 मार्च को दीपक ने जिला पुलिस अधीक्षक और राज्य के पुलिस महानिदेशक के सामने शिकायत दर्ज कराई और शिकायत की एक कॉपी जो है वो सूबे के मुख्यमंत्री, राज्य के मानवाधिकार आयोग, मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस और अन्य सीनियर ऑफिशियल्स को मुहैया कराई। वहीं पर बुंदेले ये भी कहते हैं कि इस पूरी घटना का जो सीसीटीवी फुटेज था वो हासिल करने के लिए उन्होंने आवेदन भी दायर किया था, लेकिन उन्हें उसके बरबस कोई जानकारी हम मुहैया नहीं कराई गई। The Wire के साथ बातचीत में बुंदेले ने कुछ ऑडियो क्लिप्स भी मुहैया कराए हैं, जिसमें साफ तौर पर सुना जा सकता है कि पुलिसकर्मी उनसे माफ़ी मांगते हुए कह रहे हैं कि दरअसल उनकी पिटाई जो है वो गलतफहमी की वजह से हुई, गलती की वजह से हुई, क्योंकि बुंदेले की दाढ़ी जो थी वो बढ़ी हुई थी और पुलिसकर्मियों को लगा कि वो मुस्लिम है। इसके साथ ही पुलिसकर्मियों ने यह भी कहा कि जब भी देश में दंगे जैसी स्थिति होती है, पुलिस आमतौर पर हिंदुओं का समर्थन करती है। वहीं पर बुंदेले का एक आरोप ये भी है कि पुलिस जो है वो लगातार उन पर आ, मामला वापस लेने का, यानी शिकायत वापस लेने का दबाव बना रही है, लगातार कोशिशें कर रही हैं। हालांकि वो कह रहे हैं कि वो वो शिकायत वापस नहीं लेंगे। हालांकि अभी तक इस पूरे मामले को लेकर एफआईआर दर्ज नहीं हुई है। और अब अगली खबर, बीते कुछ दिनों से देश में कोरोना वायरस के मामलों में लगातार नए रिकॉर्ड वृद्धि होती जा रही है। बीते 24 घंटों में देश में कोरोना वायरस के रिकॉर्ड 5,611 नए मामले सामने आए हैं, जिसके बाद देश में संक्रमितों की जो संख्या है वो बढ़कर एक लाख सड़सठ हज़ार से ज़्यादा हो गई है, जबकि अब तक देश में कोरोना वायरस से तीन हज़ार तीन सौ तीन लोग जो हैं वो दम तोड़ चुके हैं। वहीं पर बात करें देश में रिकवरी रेट की, तो रिकवरी रेट देश में उनतालीस दशमलव छः दो प्रतिशत हो गई है, जबकि अब तक बयालीस हज़ार से ज़्यादा लोग जो है वो कोरोना वायरस से ठीक हो गए हैं। बात करें महाराष्ट्र की, जो देश में सर्वाधिक संक्रमित राज्य बना हुआ है, महाराष्ट्र में अभी तक सैंतीस हज़ार एक सौ छत्तीस मामले जो हैं वो कोरोना वायरस के सामने आए हैं, जिसमें से अकेले मुंबई में ही तेईस हज़ार से ज़्यादा मामले सामने आ चुके हैं। अब तक जो है महाराष्ट्र में तेरह सौ मौतें कोरोना वायरस की वजह से हो चुकी है। महाराष्ट्र के बाद तमिलनाडु में बारह हज़ार चार सौ अड़तालीस मामले सामने आए हैं। गुजरात में ये संख्या बारह हज़ार एक सौ चालीस है। आपको बता दें कि भारतीय रेलवे ने एक जून से दो सौ ट्रेनें और चलाने का ऐलान किया है। हालांकि ट्रेनें जो है वो नॉन एसी होंगी। वहीं पर अब बात करें दुनिया भर की, तो दुनिया भर में कोरोना वायरस से तीन लाख चौबीस हज़ार से ज़्यादा मौतें हो चुकी हैं, जबकि संक्रमितों का जो आंकड़ा है वो उनचास लाख छियासी हज़ार से ज़्यादा बताया जा रहा है। जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक अमेरिका में अभी भी लगातार कोरोना वायरस के नए मामले सामने आ रहे हैं। अमेरिका में तिरानवे हज़ार से ज़्यादा मौतें कोरोना वायरस की वजह से हो चुकी है, जबकि संक्रमितों का जो आंकड़ा है वो पंद्रह लाख सत्तर हज़ार से ज़्यादा बताया जा रहा है। ब्राज़ील में एक दिन में ही कोरोना वायरस के एक हज़ार एक सौ उनासी मामले सामने आए हैं, जो कि एक दिन में मरने वालों की सबसे ज़्यादा संख्या अभी तक की है। वहीं पर ब्रिटेन की बात करें तो ब्रिटेन में पैंतीस हज़ार तीन सौ इकतालीस मौतें कोरोना वायरस की वजह से हो चुकी है, जबकि वहां पर संक्रमितों का जो आंकड़ा है वो दो लाख अड़तालीस हज़ार से ज़्यादा बताया जा रहा है। बात करें इटली की, तो इटली में भी कोरोना वायरस से बत्तीस हज़ार एक सौ उनहत्तर से ज़्यादा मौतें हो चुकी हैं। फ्रांस में अट्ठाईस हज़ार से ज़्यादा मौतें हो चुकी हैं। स्पेन में ये संख्या सत्ताईस हज़ार सात सौ अठहत्तर है। जर्मनी में आठ हज़ार से ज़्यादा मौतें कोरोना वायरस की वजह से हुई है, जबकि रशिया की बात करें तो रशिया में कोरोना वायरस से दो हज़ार आठ सौ सैंतीस लोग जो हैं वो दम तोड़ चुके हैं। और अब अगली खबर उत्तर प्रदेश के अमरोहा से एक बेहद चिंताजनक मामला सामने आया है, जहां पर कथित तौर पर पुलिस के डर से दो प्रवासी मजदूरों ने नदी में छलांग लगा दी, जिनमें से एक मजदूर की मौत हो गई। ये घटना 18 मई की है। दोनों मजदूर अमरोहा हापुड़ सीमा वाले ब्रजघाट में गंगा के पुल के नीचे नदी में कूद गए। इन दोनों को गंभीर हालत में भर्ती कराया गया। नदी में पानी नहीं था, इस वजह से इन दोनों को गंभीर चोटें लगी। इन्हें मेरठ के मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया, जहां पर इनमें से एक मजदूर ने दम तोड़ दिया। मृतक मजदूर की जो पहचान है वो 25 साल के संजीव के तौर पर हुई है, जो शाहजहांपुर के रहने वाला था। वहीं पर इनके परिजनों का कहना है कि घटना सुबह साढ़े चार बजे के आसपास की है। उस वक्त अंधेरा था और ये लोग नीचे नदी में नहीं देख पाए कि नीचे नदी में पानी है भी या नहीं, और इन्होंने छलांग लगा दी। वहीं पर घटनास्थल पर जो लोग मौजूद थे उनका कहना है कि दोनों ने पुलिस के डर से छलांग लगाई और ये दोनों ही पानी में गिरने के बजाय पुल के पिलर पर ही गिर गए। और अब बुलेटिन की आखिरी खबर, दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग ने प्रदेश के सभी निकायों से कोरोना वायरस के लिए जारी किए गए स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसीजर यानी एसओपी के तहत अंतिम संस्कारों की जानकारी तलब की है। आपको बता दें, पिछले सप्ताह ही दिल्ली सरकार के जो स्वास्थ्य सचिव है उन्होंने उत्तर और दक्षिण दिल्ली नगर निगम के कमिश्नर्स को एक पत्र लिखा था, जिसमें साफ तौर पर कहा गया था कि वो पंजाबी बाग के शमशान घाट और आईटीओ के कब्रिस्तान में हुए कोरोना वायरस संबंधित मौत से जुड़े अंतिम संस्कार की जो जानकारी है वो तुरंत मुहैया कराए। इसके साथ ही पत्र में ये भी कहा गया कि पूरी जानकारी मुहैया कराने के साथ साथ लैब की रिपोर्ट और डॉक्टर द्वारा जारी किए गए डेथ सर्टिफिकेट के साथ साथ अन्य दस्तावेज भी मुहैया कराएं। आज बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप The Wire की हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू और मराठी वेबसाइट से जुड़े रहें। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।